हेलो एवरीवन, Differential Calculus के asymptotes या अनंत स्पर्शी टॉपिक में asymptotes या अनंत स्पर्शियाँ फाइंड आउट करने का स्टैंडर्ड मेथड हमने पिछले वीडियो में कर लिया था। अब हम इस वीडियो में पढ़ेंगे alternative methods to find out asymptotes of algebraic curves, बीजीय वक्रों की अनंत स्पर्शियाँ ज्ञात करने की वैकल्पिक विधियाँ। मतलब जो स्टैंडर्ड मेथड हमने पढ़ा था ना, उसके अलावा और कौन से मेथड हो सकते हैं एसिम्प्टोट फाइंड आउट करने के। तो पहला मेथड है Limit method. Limit method में हम अलग-अलग, अ, सिचुएशन में, मतलब कर्व के अलग-अलग टाइप में किस तरह से, अ, asymptotes लिखेंगे वो मैं बता रही हूँ, जो पॉसिबल केसेस बनेंगे क्वेश्चंस में। तो अगर हमारा कर्व, इफ कर्व इज इस तरह से है, y minus a x f n minus one plus p n minus one equal zero. मैं एक्सप्लेन करती हूँ। एफ एन माइनस वन से हमारा मतलब है एन माइनस वन, अ, डिग्री वाले टर्म्स, एन माइनस वन घात वाले पद। देखो ये एन माइनस वन, अ, घात वाले पद हैं, मतलब ये, ये जो हमने मल्टीप्लिकेशन में एफ एन माइनस वन लिखा है, ये इस, अ, के अंदर जितनी भी टर्म आएगी सबकी डिग्री एन माइनस वन है, और साथ में हमने वाई माइनस ए एक्स से मल्टी, मल्टीप्लाई किया है, तो ये पूरी जो डिग्री हो गई ये हो गई एन। तो ये तो है हमारी एन डिग्री वाली टर्म्स, ठीक है। और plus P N minus one का मतलब है ये एन डिग्री की टर्म, उसके बाद एन से कम डिग्री वाली terms, n minus one, n minus two, n minus three, so on, इस तरीके से, ठीक है। तो अगर हमारा फंक्शन कर्व इस फॉर्म में लिखा जा सकता है, मतलब एक, अ, लीनियर फैक्टर है y माइनस ए एक्स और साथ में फिर एन माइनस वन, अ, डिग्री वाली टर्म्स है plus p n minus one, ये एन माइनस वन डिग्री और उससे कम डिग्री वाली टर्म्स है, इक्वल ज़ीरो, इस तरह से है। देन तो सिचुएशन में asymptotes parallel to y minus a x will be y minus a x के पैरेलल समांतर asymptotes क्या होंगी। देखो y माइनस ए एक्स के पैरेलल क्यों लिखा है हमने, जो हमारा स्टैंडर्ड मेथड है उसमें हम क्या करते हैं, x बराबर वन और y बराबर m पुट करते हैं n डिग्री वाली टर्म्स में, ठीक है। तो जब इन टर्म्स में x बराबर वन और y बराबर m रखेंगे तो ये वाला फैक्टर क्या बनेगा, m माइनस ए। फिर हम क्या करते हैं, ये जो x बराबर वन और y बराबर m रख के इसको ज़ीरो के बराबर रखते हैं, इसके साथ में एफ एन माइनस वन होगा, ज़ीरो के बराबर रखेंगे तो यहाँ से m की वैल्यू आएगी a, ठीक है, m की वैल्यू आ जाएगी। तो एसिम्प्टोट की इक्वेशन क्या होती है, y बराबर एम एक्स प्लस सी, यानी कि ये y बराबर ए एक्स प्लस सी बन जाएगा, c, अ, कैलकुलेट करना बाकी रहेगा। तो y माइनस ए एक्स बराबर c, ये स्ट्रेट लाइन बन रही है तो ये जो स्ट्रेट लाइन है ये इस लाइन के पैरेलल ही तो है y minus ए एक्स, क्योंकि दोनों की जो प्रवणता है, दोनों का स्लोप जो है वो तो सेम ही है। Y बराबर एम एक्स होता है ना, तो m की वैल्यू a है, तो y बराबर ए एक्स, यहाँ भी स्लोप m है और यहाँ भी स्लोप m है, तो इसके पैरेलल जो asymptote बनेगी वो क्या बनेगी, देखो y minus a x plus limit x tends to infinity y upon x tends to a, ठीक है, P n minus one upon f n minus one equal zero. देखिए एक पहली चीज़ मैं मेथड बता रही हूँ कैसे इम्प्लीमेंट करना है, डेरिवेशन नहीं बता रही हूँ, ठीक है। अब मैं बताती हूँ इसमें क्या किया है हमने। y minus a x as it is रखा, एफ एन माइनस वन मतलब इसका जो साथ में मल्टीप्लिकेशन था उससे हमने पूरी इक्वेशन को डिवाइड कर दिया, तो ये एफ एन माइनस वन जो है वो पी एन माइनस वन के अपॉन में आ गया, ठीक है। फिर हमें लिमिट लगानी है, पहले ये लिमिट लगानी है, y अपॉन एक्स को a पुट करना है और y अपॉन एक्स a हमने यहाँ से निकाला है, यहाँ से y माइनस ए एक्स को ज़ीरो के बराबर रखेंगे तो y अपॉन एक्स जो है वो a आएगा, ठीक है। तो हमें लिमिट क्या लेनी है, y upon x approaching a। पहले तो y अपॉन एक्स को a लिखना है, उसके बाद ये लिमिट पुट करने के बाद जो रिजल्ट आएगा उसमें अगर x बच जाता है तो उसे x tends to infinity लेना है, ठीक है। इसे सॉल्व करते ही हमारे पास asymptote या फिर अनंत स्पर्शी की इक्वेशन आ जाएगी, ठीक है। तो पहला टाइप तो ये हुआ जब हमारा कर्व इस तरह से हो, एक linear factor y minus a x, ये डिग्री वन का फैक्टर है, लीनियर है तो उसके साथ एफ एन माइनस वन है, इसका मतलब ये एन माइनस वन डिग्री की टर्म है, तो टोटल इस टर्म की डिग्री हो गई एन, ठीक है, प्लस एन माइनस वन और उससे कम डिग्री वाली टर्म्स बराबर ज़ीरो। तो इस तरह से y माइनस ए एक्स के पैरेलल asymptote लिखी जाएगी, ठीक है। अब दूसरा टाइप हो सकता है कि कर्व हमारा if equation of curve is, curve की इक्वेशन इस तरह से हो, y माइनस ए एक्स का स्क्वायर, देखो स्क्वायर लिख दिया हमने तो ये टू डिग्री की टर्म्स हो गई, तो इसके साथ एफ एन माइनस टू आएगा, ठीक है, क्योंकि एन माइनस टू डिग्री ये टू डिग्री ये टोटल ये एन डिग्री की टर्म्स बन गई, ठीक है, plus P n minus one बराबर ज़ीरो, इस तरह से हो। देखो ये एन डिग्री की टर्म्स, ये एन माइनस वन और उससे कम डिग्री की सारी टर्म्स। तो देखो यहाँ पे जहाँ हम एफ लिख रहे हैं ना, तो वहाँ पे तो है उस डिग्री का फंक्शन, जैसे हमने एफ एन माइनस टू लिखा है, यानी कि ये एन माइनस टू घात का फलन है, मतलब इसके हर पद की घात एन माइनस टू होगी, ठीक है।
और जब इधर हम लिख रहे हैं पी एन माइनस वन तो इसका मतलब है हमारा ये एन माइनस वन घात का पॉलिनोमियल है, डिग्री का पॉलिनोमियल है, बहुपद है। तो इसमें अधिकतम जो टर्म होगी उसकी घात या डिग्री एन माइनस वन होगी और उससे कम डिग्री की टर्म्स भी हो सकती है, ठीक है। तो अगर हम पिछले वाले तरीके से फर्स्ट फर्स्ट जो हमने लिखा था उसी तरह से अगर इसमें इसमें भी asymptote निकालें तो asymptotes parallel to y minus a x अगर हम निकालते हैं तो y माइनस ए एक्स का square plus limit x tends to infinity y upon x tends to a P n minus one upon f n minus two ये बनेगा। अब देखो ये जो है यहाँ पे maximum degree n minus one है पॉलिनोमियल की और इस फंक्शन की डिग्री एन माइनस टू है, तो इसकी डिग्री ज़्यादा है ऊपर वाले की और इसकी कम है, ठीक है। मैं एक छोटा सा एग्जांपल देके समझाती हूँ। जैसे सपोज एन हमारा थ्री है तो ये तो हो जाएगा एन माइनस वन यानी कि डिग्री टू का पॉलिनोमियल। तो डिग्री टू का पॉलिनोमियल एफ मान लो पी टू जो है वो हमारा इस तरह से है, x square plus y square minus x minus one, right. और एफ एन माइनस टू जो है ये फिर एन अगर थ्री है तो ये एफ वन होगा, ठीक है। डिग्री वन का फंक्शन तो मैक्सिमम इस तरह से बन सकता है एक्स प्लस वाई, ओके। अब अगर हम इन्हें डिवाइड करते हैं आपस में, x square plus y square minus x minus one x plus y, ठीक है। तो हमें पहली लिमिट लगानी है y upon x tends to a. तो y upon x tends to a लगाने के लिए हमें एक्स कॉमन लेना होगा। यहाँ पे जितनी मैक्सिमम पावर है वो एक्स स्क्वायर कॉमन लेंगे, यहाँ पे एक्स कॉमन लेंगे, राइट। तो यहाँ पे जब हम एक्स स्क्वायर कॉमन लेंगे तो ये बनेगा one plus y upon x का square minus one upon x minus one upon x square, ठीक है। और नीचे एक्स कॉमन लेंगे तो one plus y upon x, ये एक्स से ये पावर कैंसिल हो गई, ठीक है। अब जब हम y upon x tends to a लिखेंगे तब तो ये बन जाएगा x square one plus a square minus one upon x minus one upon x square, ये ये कैंसिल हो गई थी ना पावर, तो यहाँ पे सिर्फ एक्स है, अपॉन में वन प्लस ए। अब दूसरी लिमिट जब हम एक्स टेंड्स टू इन्फिनिटी लेंगे तो ये जो है एक्स टेंड्स टू इन्फिनिटी, देखो ये तो ज़ीरो होगा, ये ज़ीरो होगा, लेकिन इसकी वजह से ये टेंड्स टू इन्फिनिटी आ जाएगा, ठीक है। तो बस ये इतना ही रूल है इसमें समझने का। जब भी लिमिट हम लगा रहे हैं, एक तो ये ये वाला फैक्टर जिसके पैरेलल हम asymptote निकाल रहे हैं, ये वाले फैक्टर को हमेशा लिमिट से बाहर रखना है, ठीक है। यहाँ पर भी इस फैक्टर को बाहर रखा है तभी तो यहाँ पे वन बना है, उस पर लिमिट हमने लगाई नहीं है। दूसरा, जिस पे लिमिट लगा रहे हैं, अगर ऊपर वाले की डिग्री न्यूमरेटर की डिग्री ज़्यादा होती है नीचे वाले से, डिनोमिनेटर से, तो फिर हमेशा ये इनफाइनाइट या माइनस इनफाइनाइट को अप्रोच करेगा। माइनस इनफाइनाइट को इसलिए अगर ये माइनस का एक्स स्क्वायर होता तो तो उस सिचुएशन में फिर इसके पैरेलल एसिम्प्टोट एग्जिस्ट नहीं करेगी, ठीक है। तो इस सिचुएशन में ये जो है ये अप्रोच करेगा इन्फिनिटी और माइनस इन्फिनिटी, ठीक है। तो इस फैक्टर के पैरेलल एसिम्प्टोट एग्जिस्ट नहीं करेगी। अब इसी की जगह अगर यहाँ पे एन माइनस वन वाली सपोज टर्म्स ना हो करके ये एन माइनस टू का होता फंक्शन, ठीक है, इसमें ये अगर x square plus y square वाली टर्म नहीं होती तो इसमें एसिम्प्टोट एग्जिस्ट कर जाती। तो ध्यान यही रखना है कि ये जो जब हम लिमिट लगा रहे हैं तो ये जो डिनोमिनेटर है ना, इसकी डिग्री न्यूमरेटर की डिग्री से कम नहीं होनी चाहिए, दैट्स इट, ठीक है। तो इस सिचुएशन में एसिम्प्टोट एग्जिस्ट नहीं करेगी। ओके, अब हम करते हैं थर्ड टाइप। थर्ड टाइप में अगर हमारा कर्व इस तरह से हो, if equation of curve is, देखो y माइनस ए एक्स का square function of n minus one two degree, तो ये हो गई ना एन डिग्री, क्योंकि यहाँ पे डिग्री टू है, ये एन माइनस टू है, तो टोटल एन डिग्री हो गई। उसके बाद y minus a x function of n minus one degree, ठीक है, क्योंकि ये डिग्री वन हो गई और ये सॉरी यहाँ पे भी हमें, मुझे फंक्शन चेंज करना पड़ेगा, मैं जी लिख देती हूँ एन माइनस टू, क्योंकि एन डिग्री की टर्म्स तो ये आ गई ना, तो अब एन माइनस वन डिग्री की टर्म्स आएगी, तो ये भी एन माइनस टू का होगा, वन ये हो गई, तो टोटल एन माइनस वन हो जाएगी, और ये जी लिखा है, ठीक है। उसके बाद है पॉलिनोमियल, ये एन डिग्री हो गई, एन माइनस वन हो गई, तो पॉलिनोमियल होगा एन माइनस टू डिग्री का, यानी कि एन माइनस टू और उससे कम डिग्री वाली टर्म्स। तो ये एन डिग्री वाली टर्म्स हो गई, ये एन माइनस वन डिग्री वाली टर्म्स, और ये एन माइनस टू और उससे कम डिग्री वाली टर्म्स हो गई, ठीक है। इस सिचुएशन में अगर हमें एसिम्प्टोट निकालनी हो तो asymptotes parallel to y minus a x, ठीक है, क्या बनेगी? आ, मैंने जैसे पहले भी कहा था y माइनस ए एक्स वाला फैक्टर तो बाहर रहेगा, इसे डिवाइड कर रहे हैं तो प्लस यहाँ पे y minus a x factor बाहर रहेगा, लेकिन ये जी एन माइनस टू को एफ एन माइनस टू से डिवाइड होगा, और साथ में limit x tends to infinity और y upon x tends to a, ठीक है। देखो यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, दोनों की डिग्री सेम है, तो लिमिट लगाने पे इन्फिनिटी या माइनस इन्फिनिटी नहीं बनेगा। Limit x tends to infinity y upon x tends to a p n minus two upon f n minus two बराबर ज़ीरो, यहाँ भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो इस तरह का अगर कर्व बनता है तो सिचुएशन में ऐसे एसिम्प्टोट निकालेंगे। तो बस इतना ही समझ लीजिए, वही काफ़ी है सारे जो लिमिट के ये जो टाइप्स बन रहे हैं उसमें। जैसे मैंने समझाया, जिस फैक्टर के पैरेलल निकाल रहे हैं उसे हमें लिमिट से बाहर रखना है। दूसरा, लिमिट लगाते टाइम बस ये देखना कि वो इन्फिनिटी या माइनस इन्फिनिटी को अप्रोच तो नहीं कर रहा। अगर इन्फिनिटी और माइनस इन्फिनिटी को अप्रोच कर रहा है मतलब उस फैक्टर के पैरेलल एसिम्प्टोट एग्जिस्ट नहीं करती, ठीक है। तो अब फोर्थ टाइप जो बन सकता है कर्व की इक्वेशन का लिमिट मेथड से एसिम्प्टोट फाइंड आउट करने के लिए वो है if equation of curve is, देखो a x plus b y plus c, इसके साथ f n minus one plus p n minus one equal zero, इस टाइप की इक्वेशन हो, ठीक है। देखो ये लीनियर फैक्टर है और इसके साथ में एन माइनस वन डिग्री का फंक्शन है, ठीक है, प्लस एन माइनस डिग्री का पॉलिनोमियल यानी कि ऐसा बहुपद जिसमें एन माइनस वन और उससे कम डिग्री के टर्म्स है। तो यहाँ पे ये फैक्टर तो लीनियर है बट इसके साथ मल्टीप्लिकेशन में एन माइनस वन डिग्री की टर्म्स हैं। फिर टोटल अगर हम देखें तो एन डिग्री का फंक्शन नहीं बनेगा, क्योंकि अगर हम सिर्फ इतना मल्टीप्लाई करते हैं ना तो ये डिग्री वन की टर्म और ये एन माइनस वन डिग्री की टर्म तो एन डिग्री की टर्म बन जाएगी, लेकिन ये कांस्टेंट इसकी डिग्री ज़ीरो है। तो जब इस टर्म को इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये एन माइनस वन डिग्री की ही टर्म रहेगी, ठीक है। लेकिन ये वाला फैक्टर भी अलाउड है लिमिट मेथड में asymptotes फाइंड आउट करने के लिए, तो इसको भी हम उसी फैक्टर की तरह ही कंसीडर करेंगे जैसे y माइनस ए एक्स को किया था, ओके। तो equation of asymptote parallel to a x plus b y plus c, इस फैक्टर के पैरेलल एसिम्प्टोट की इक्वेशन क्या बनेगी, वही सेम प्रोसीजर है सॉल्व करने का, limit x tends to infinity and y upon x tends to, देखो इसके पैरेलल निकाल रहे हैं तो हमें यहाँ से स्लोप देखना पड़ेगा, प्रवणता क्या बनेगी। तो प्रवणता के लिए हम a x plus b y बराबर ज़ीरो करते हैं, ठीक है, क्योंकि दो स्ट्रेट लाइन जो पैरेलल होती है उसमें कांस्टेंट का डिफरेंस होता है, इसलिए हमने कांस्टेंट नहीं लिखा है। तो यहाँ से y अपॉन एक्स बराबर आएगा माइनस ए अपॉन बी, ठीक है। तो y upon x tends to minus a upon b, p n minus one upon f n minus one equal zero, ठीक है। तो अब इसमें ये लिमिट्स पुट करके पहले हम इसको y अपॉन एक्स के फॉर्म में चेंज करेंगे, y अपॉन एक्स की जगह minus a upon b put करेंगे, फिर बाद में रिजल्ट में x tends to infinity put करेंगे और इस तरह से हमारे पास इस फैक्टर के पैरेलल एसिम्प्टोट आ जाएगी, ठीक है। सिमिलरली इस फैक्टर की अगर पावर टू हो तो भी जैसे हमने बाकी y minus a x की पावर टू वाले टाइप की, वैसे ये भी हो जाएगा। यहाँ पर भी वही सेम कंडीशन है, डिनोमिनेटर की डिग्री जो है वो न्यूमरेटर से कम नहीं होनी चाहिए, हर की डिग्री अंश से कम नहीं होनी चाहिए, बराबर या ज़्यादा हो सकती है, ठीक है। तो अब करते हैं हम Limit Method पे बेस्ड क्वेश्चंस। तो देखिए क्वेश्चन है find asymptotes of the curve. इस कर्व के लिए हमें asymptotes फाइंड आउट करनी है। तो इसमें देखो, ये लीनियर फैक्टर, इसकी डिग्री टू है, ये भी लीनियर फैक्टर, ठीक है, इसकी डिग्री टू, इसकी डिग्री वन, ये टोटल डिग्री थ्री, मतलब कर्व जो है हमारे डिग्री थ्री का कर्व है। यहाँ पे फोर वाई, ये यही वाला लीनियर फैक्टर रिपीट हो रहा है और उसके मतलब ये हमारी टू डिग्री की टर्म्स है और ये फिर वन डिग्री की टर्म है, ठीक है। तो देखो इस फैक्टर के पैरेलल भी asymptote निकालेंगे हम, इस फैक्टर के पैरेलल भी asymptote निकालेंगे। जो हमारा हाईएस्ट डिग्री वाली टर्म्स होती है ना, उसमें जो भी फैक्टर बनते हैं उसके पैरेलल हम asymptote निकालते हैं, ठीक है। हमने दोनों तरह के केसेस किए थे, वाई माइनस ए एक्स, इसको अगर हम लीनियर फैक्टर मानते हैं और इसको फंक्शन जो डिग्री टू का फंक्शन मानते हैं तो इसके पैरेलल asymptote आ जाएगी, यानी कि पहला केस। और अगर इसको लीनियर फैक्टर लिखेंगे, इसको डिग्री वन का फंक्शन मानेंगे, तो ये हमारा तीसरा केस, ठीक है। तो जो भी हाईएस्ट डिग्री टर्म वाले, मतलब उच्चतम घात वाले जो पद हैं, उनमें लीनियर फैक्टर्स बनेंगे, लीनियर बनेंगे या फिर a x plus b y plus c वाले बनेंगे, उनके पैरेलल हम asymptotes निकालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पहले मैं एक्स माइनस वाई इसके पैरेलल निकालती हूँ, मतलब हम ये जो मैं बता रही हूँ ये मैं सिर्फ एक्सप्लेन करने के लिए बता रही हूँ, मतलब हम एक्स माइनस वाई को एज इट इज़ रखें, ये जो है इसे हम एन माइनस वन डिग्री का फंक्शन लिखें, क्योंकि ये वन डिग्री का हो गया और ये एन माइनस वन यानी कि टू डिग्री हो जाएगा, तो टोटल थ्री डिग्री हो गई, ठीक है। उसके बाद वाली ये देखो टू और वन डिग्री की टर्म्स है, तो ये हो जाएगा हमारा एन माइनस वन डिग्री का पोलिनोमियल। ओके, तो हम इस फैक्टर के करस्पॉन्डिंग, इस फैक्टर के पैरेलल asymptote निकाल रहे हैं। तो सोल्यूशन स्टार्ट कर रहे हैं। Here asymptote parallel to x minus y, इस फैक्टर के पैरेलल asymptote क्या बनेगी, देखो <clears throat> एक्स माइनस वाई वाला फैक्टर जो है वो एज इट इज रखना है, ठीक है। अब बाकी ये जो भी है इसके अपोन में ये जो है एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर वो जाएगा और साथ में लिमिट लगेगी, ठीक है। तो मैं दोनों टर्म के अपोन में अलग अलग लिख रही हूँ, एक ही बात है वैसे तो, तो मैं अलग अलग लिख रही हूँ। माइनस फोर कांस्टेंट है, लिमिट से बाहर लिखा जा सकता है। लिमिट, लिमिट क्या लगेगी, x tends to infinity and y upon x tends to, अब यहाँ से वाई अपॉन एक्स क्या आएगी लिमिट वाई अपॉन एक्स की, वन आएगी, वाई बराबर एक्स आएगा अगर हम इसे जीरो के बराबर रख देंगे, वाई बराबर एक्स आएगा तो वाई अपॉन एक्स करेंगे तो ये वन आएगा, y upon x tends to one, या फिर कह लो जो एम की वैल्यू आती है यहाँ से जो स्लोप आती है वो लेते हैं हम लिमिट, ठीक है।
तो x माइनस वाई वाला फैक्टर रख लिया, अब इसके साथ जो था इसे डिवाइड करना है उधर, तो मैंने फोर लिख दिया था y x minus two y और डिवीजन में जाएगा x माइनस टू वाई का होल स्क्वायर, ठीक है, minus eight x plus seven y, sorry इसके साथ भी लिमिट लिखना है ना, limit x tends to infinity y upon x tends to one, eight x plus seven y इसके अपॉन में भी जाएगा x माइनस टू वाई का whole square equal zero upon कुछ लिख के ज़ीरो बन जाएगा, उस पर लिमिट वगैरह लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे इसकी डिग्री टू और नीचे वाले की डिग्री भी टू, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसकी डिग्री वन, नीचे वाले की डिग्री टू, नीचे वाले की ज़्यादा है, नीचे वाले की डिग्री कम नहीं होनी चाहिए, तो यहाँ पे भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब हमें करना क्या है, सबसे पहले तो हमें y अपॉन एक्स की जगह वन रखना है, तो x कॉमन लेकर के y अपॉन एक्स जहाँ बन सकता है वहाँ बनाना है, ठीक है। तो x minus y limit x tends to infinity y upon x tends to one, यहाँ पे x कॉमन लेंगे हम, तो ये y मल्टीप्लिकेशन में है और ये बनेगा one minus two y upon x, ठीक है। अपॉन में जब x कॉमन लेंगे तो ये एक्स स्क्वायर आएगा क्योंकि इसकी पावर टू है, और ये बनेगा, अच्छा ये एक फैक्टर हम काट भी सकते हैं, अभी मैंने लिख दिया, ठीक है, ये भी तो कर सकते थे ना, ये एक फैक्टर काट देते तो ये सिर्फ ये वाली टर्म आती, हम यहाँ पे x कॉमन लेते हैं, ठीक है। ये इससे पावर कट गई तो ये भी हमारा y अपॉन एक्स बन रहा है, राइट। तो अब ये पूरा y अपॉन एक्स की फॉर्म में चेंज हो गया। अब इधर करते हैं limit x tends to infinity y upon x tends to one, यहाँ पे भी x कॉमन लो तो अंदर बनेगा एट प्लस सेवन के साथ y अपॉन एक्स, ठीक है। यहाँ x कॉमन लेंगे तो ये एक्स स्क्वायर आएगा, तो one minus two y upon x का होल स्क्वायर बराबर ज़ीरो, ठीक है। अब हमें y अपॉन एक्स की जगह वन रखना है, ये ध्यान रखना ये भी y अपॉन एक्स बन गया है, ठीक है। तो y अपॉन एक्स की जगह हमें वन रखना है, पहले लिमिट ये वाली लगाएंगे, तो x minus y four limit x tends to infinity रहने दो, y अपॉन एक्स की जगह वन रख दो, तो वन अपॉन में वन माइनस टू, ठीक है, minus limit x tends to infinity रहने दो, आ, ये वन अपॉन एक्स रहने दो, eight plus seven upon one minus two square equal zero, ठीक है। अब एक्स टेंड्स टू इन्फिनिटी लगा दो, तो ये तो कांस्टेंट है, तो इसमें तो एक्स है ही नहीं, तो एक्स टेंड्स टू इन्फिनिटी लगाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे लगेगा तो यहाँ पे देखो ये नॉन जीरो टर्म है, यहाँ एक्स टेंड्स टू इन्फिनिटी लेंगे तो ये वन अपॉन इन्फिनिटी ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। और ये क्या बन रहा है, one upon minus one, minus का वन, तो ये हमारा प्लस वन हो जाएगा। तो x minus y plus four equal zero, ये आ गई asymptote parallel to this factor x minus y ठीक है? सिमिलरली हम क्योंकि हमारे क्वेश्चन के अंदर जो हाईएस्ट डिग्री टर्म्स थी उनमें ये वाला फैक्टर भी था, इस फैक्टर के पैरेलल asymptote भी फाइंड आउट करेंगे, ठीक है? तो इस फैक्टर के लिए देखिए, अगर हम ऐसे लिखें इस फैक्टर को x minus two two y का होल स्क्वायर तो इसके साथ ये बन रहा है एन माइनस टू डिग्री की टर्म, ठीक है? उसके बाद फिर यहाँ पे भी जब हम x minus two Y लिख देते हैं तो उसके साथ बन रही है again n minus two degree की टर्म, डिग्री वन की टर्म्स बन रही है ना, और हमारे n की वैल्यू थ्री है, ठीक है? और फिर बाद वाला है ये एन माइनस टू डिग्री और उसका पॉलिनोमियल, तो हमारा जो थर्ड पार्ट था वैसा बन रहा है ये, ठीक है? तो अब मैं लिखती हूँ asymptote parallel to this factor x minus two y. तो asymptote यहाँ दो आएंगे वैसे, asymptotes parallel to x minus two y, ठीक है? तो x minus two y square ये एज it is, इसके साथ जो x minus वाई है इससे हम डिवाइड करेंगे, ठीक है? तो माइनस फोर, यहाँ पे x minus two Y, मैंने कहा था जिस फैक्टर के पैरेलल asymptote निकाल रहे हैं उस पर लिमिट नहीं लगाएंगे, बच गया वेरिएबल y, तो उस पर उसके साथ limit x tends to infinity y upon x tends to, यहाँ से अगर हम x minus two Y को ज़ीरो के बराबर रखते हैं तो y upon x जो है वो आएगा हमारा वन बाई टू, ठीक है? तो y upon x tends to one by two, ठीक है? y, ये y बचा और डिवाइड हम कर रहे थे x minus Y से, तो y upon x minus y, ठीक है? ये वाला factor minus limit x tends to infinity y upon x tends to half eight x plus seven y upon x minus y equal zero, ठीक है? अगेन देखो यहाँ पे जहाँ पे लिमिट लगा रहे हैं दोनों की डिग्री सेम है, ठीक है, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, इन्फिनिटी माइनस इन्फिनिटी नहीं बनेगा, यहाँ पे भी डिग्री सेम है तो कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं होगी। तो अभी हमें करना क्या है, हमें y upon x की फॉर्म में चेंज करना है x common लेकर के। तो x minus two Y का whole square minus four x minus two y limit x tends to infinity y upon x tends to half, ये तो y है, यहाँ x common लेंगे तो ये बनेगा one minus y upon x, ठीक है, और ये वाला भी बन गया y upon x, ठीक है।
Minus limit x tends to infinity y upon x tends to half, यहाँ पे भी x कॉमन ले लेंगे तो eight plus seven y upon x, यहाँ पे भी x कॉमन लेंगे तो one minus y upon x equal zero. X से x कैंसिल हो गया। अब आपको समझ आ रही होगी बात कि अगर ऊपर वाले की डिग्री ज़्यादा होती तो ये x की पावर ज़्यादा कॉमन आती, x स्क्वायर आ जाता सपोज, तो एक पावर तो कैंसिल हो जाती, लेकिन जैसे ही x टेंड्स टू इन्फिनिटी करते इन्फिनिटी बन जाता। ठीक है, अब हम पहले y अपॉन एक्स की जगह हाफ पुट करेंगे तो x माइनस टू वाई का whole square minus four x minus two y, ये बनेगा limit x tends to infinity, y upon x को हाफ पुट करो तो half upon one minus half. ठीक है, ये कांस्टेंट आ गया, तो अभी लिमिट लगाने की ज़रूरत नहीं है, एक्स टेंड्स एक्स है ही नहीं इसमें तो एक्स की जगह इन्फिनिटी कैसे पुट करेंगे। माइनस यहाँ भी limit x tends to infinity, ये बनेगा eight plus seven by two upon one minus one by two equal zero. ठीक है, ये भी कांस्टेंट आ गया। अब इसे सिंप्लीफाई कर लेते हैं तो x minus two y four x minus two y, अब ये कांस्टेंट है तो इस पर लिमिट लिखने की ज़रूरत नहीं है। बन कितना रहा है ये हाफ अपॉन में वन माइनस हाफ, ये भी हाफ ही होगा तो कैंसिल होके वन आ जाएगा। ठीक है, तो ये वन बन रहा है, माइनस ये कितना बन रहा है eight plus seven by two, तो जब हम एलसीएम लेंगे तो ये बनेगा सिक्सटीन प्लस सेवन मतलब कि ट्वेंटी थ्री बाई टू, और ये वन बाई टू है, two by one equal zero. ठीक है, तो ये बन रहा है हमारे पास x माइनस टू वाई का whole square minus x minus two y minus twenty three equal zero. पर क्योंकि हमें asymptote जो है वो asymptote स्ट्रेट लाइन होती है तो हमें यहाँ से दो स्ट्रेट लाइंस निकालनी होगी। ठीक है, तो हम इसे सॉल्व करेंगे क्वाड्रेटिक फॉर्मूला जो धराचार्य मेथड होता है ना, धराचार्य सूत्र, उससे। तो x माइनस टू वाई है ना, इसको एक वेरिएबल की तरह मानो, तो अगर हम यहाँ से x माइनस टू वाई की वैल्यू निकालें तो क्या बनेगा, ये <clears throat> माइनस बी होता है तो four plus minus b square यानी कि sixteen minus four a c होता है, तो ए तो यहाँ पे वन है और सी माइनस का ट्वेंटी थ्री है, तो minus four a c plus हो जाएगा, ठीक है, अपॉन टू ए, ये बन रहा है। ठीक है, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो four plus minus under root ये आ रहा है हमारा हंड्रेड एंड एट। ठीक है, अब इसको हंड्रेड एंड एट को रूट से हमें बाहर लेके आना है, तो ये बन जाएगा four plus minus six root three by two, ठीक है? तो ये आ रहा है two plus minus three root three, ठीक है? तो देखो x माइनस टू वाई के इक्वल आया two plus minus three root three. तो ये दो asymptotes आ रही है, दो कैसे? एक तो बन रही है x minus two y equal two plus three root three और दूसरी बन रही है x minus two y equal two minus three root three. Parallel है, ये दोनों लाइन समांतर है और ये दोनों ही lines x minus two y factor के या उस के समांतर थी लाइन के, ठीक है? तो ये दो asymptotes आ गई parallel to x minus two y. तो ये दो asymptotes ये आ गई और एक asymptote ऑलरेडी हम निकाल चुके हैं और कर्व डिग्री थ्री का था तो इसकी मैक्सिमम थ्री ही asymptotes होगी, क्योंकि अगर हम उस स्टैंडर्ड मेथड से करते तब भी हम x बराबर वन और y बराबर m रखते तो वो जो हमारा फाइव थ्री एम बनता, वहाँ से m की तीन ही वैल्यूज आती तो तीन ही asymptotes बनती, ठीक है? तो ये क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट हो गया। तो अगले वीडियो में हम Limit method के और क्वेश्चन करेंगे और एक और जो मेथड बच गया है asymptote फाइंड आउट करने का वो भी करेंगे। यहाँ तक कोई डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you.